दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले। दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता गोविंदा की साल उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज़ हुई फ़िल्म कूली नंबर वन और साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज़ हुई फ़िल्म दूल्हे राजा के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं दूल्हे राजा फिल्म के बारे में। दोस्तों दूल्हे राजा फिल्म उन्नीस सौ अट्ठानवे को रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म को हरमेश मल्होत्रा ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में गोविंदा, रवीना टंडन और कादर खान लीड रोल में थे। गोविंदा ने इस फिल्म में राजा की भूमिका निभाई थी। कादर खान ने के के सिंघानिया की भूमिका निभाई थी। अगर हम रवीना टंडन की बात करें तो उन्होंने किरण सिंघानिया की भूमिका निभाई थी। अगर हम इस फिल्म के टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो तेईस करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तेरह करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। इस फिल्म को बनाने में तकरीबन पाँच करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक ज़बरदस्त कॉमेडी फिल्म थी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कूली नंबर वन के बारे में। कूली नंबर वन फिल्म उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज़ हुई थी। ये एक इंडियन हिंदी कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म को डेविड धवन के द्वारा डायरेक्ट किया गया था। इस फिल्म में गोविंदा, करिश्मा कपूर और कादर खान लीड रोल में थे। गोविंदा ने इस फिल्म में राजू की भूमिका निभाई थी। करिश्मा कपूर ने मालती की भूमिका निभाई थी। कादर खान ने इस फिल्म में होशियार चंद की भूमिका निभाई थी। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो बाईस करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तेरह करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। इस फिल्म को बनाने में तकरीबन चार करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। और साथ में ये भी बताइएगा कमेंट में कि आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म ज़्यादा पसंद आई थी।